हम पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर कर लें <clears throat> तो हमें क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं दो, दोनों मुल्कों को, तो उस बारे में ये वीडियो है, तो मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ अभी। तो
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि एक पाकिस्तानी यूट्यूबर ने एक वीडियो दिखाया है और उसमें जो है ना, इफ अगर पाकिस्तान और भारत इन दोनों में अगर दोस्ती हो जाती है, अगर ये दोनों देश जो है ना फ्रेंड बन जाते हैं तो क्या क्या हो जाएगा, एक कंपैरिजन किया है। ये वीडियो जो है ना पाकिस्तानी जनता को दिखाया है और उनसे उनकी राय पूछी है। तो चलिए देख लेते हैं कि पाकिस्तानी जनता क्या बोल रही है।
अगर पाकिस्तान हमारा दोस्त हो जाए तो तेल और नेचुरल गैस की पाइपलाइन सीधे हिंदुस्तान पहुंचेगी। और पता है आपको तेल कितने रुपए लीटर मिलेगा? पंद्रह रुपया, दस रुपया। जो इंपोर्ट चार्ज है, सर्विस चार्ज, ट्रांसपोर्टेशन, वो कट जाएगा पूरा। और अगर नेचुरल गैस हिंदुस्तान में आ गई ईरान से, तो सबसे बड़ी भारत की, उत्तर भारत की समस्या खत्म हो जाएगी। क्या? पावर। और अगर पावर हमें मिल गई तो उसके बाद क्या होगा? इंडस्ट्रियलाइजेशन। बिना पावर के कहां लगाओगे फैक्ट्री? तो पाकिस्तान हमारी अंतरात्मा है।
जी जी
क्या कहना चाहेंगे इस बारे में आप?
सर, पहली बात यह है कि ईरान पे है पाबंदियाँ, ठीक है, आलमी पाबंदियाँ हैं। हम खुद नहीं वहाँ से, आपने देखा कि रजीम चेंज हो गया, हमने रशिया से सस्ती लेनी चाहिए, हालांकि इंडिया दोस्त है उनका, रशिया ले रहा है उनसे सस्ती गैस और पेट्रोल ले रहा है ऑलरेडी। ईरान से ज़्यादा सस्ता मिल सकता है क्योंकि ये नज़दीक है, फासला बिल्कुल कम है उनका, तकरीबन समझ लें कि पंद्रह सौ किलोमीटर है टोटल गैस पाइपलाइन जो ईरान से जाएगी इंडिया, ठीक है। अब आ, मसला ये है कि ईरान पे पाबंदियाँ, लेकिन जो दुनिया है ना वो इंडिया की इतनी बड़ी आबादी की वजह से उनके वहाँ पे इंटरेस्ट हैं, तो इंटरेस्ट की वजह से वो वो, वो की वजह से जो दुनिया है उन, क्योंकि बहुत बड़ी आबादी है, उनके बिजनेस हैं, वो, वो उनको देखें, अब मुस्लिम ममालिक हैं वो पाकिस्तान को छोड़ के, मैं ये ये जो हमारे मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं उनकी बात कर रहा हूँ, इंडिया से ट्रेड करते हैं। जाहिर है जो बहुत बड़ी मंडी है उनकी, अब वो भी ले ले रहे हैं, उन पर कोई पाबंदी नहीं, उनको कोई ख़त नहीं आया यूनाइटेड नेशन से या ये जो अमेरिका की तरफ से, हमें ख़त भी आए, हमारी रजीम भी चेंज हो गई। तो इन, बिल्कुल फ़ायदा इंडिया को भी है, उनको सस्ता पेट्रोल मिलेगा, गैस मिलेगी, लेकिन क्या पाकिस्तान को भी मिलेगी? क्या पाकिस्तान के ऐसे रिसोर्सेज हैं? पाकिस्तान को भी उस पावर पे जाना पड़ेगा और ये इस तरह के करने पड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुझे तो उम्मीद है कि अगली दफ़ा आ रहे हैं इंशाअल्लाह इमरान खान साहब, और इस दफ़ा पूरी उम्मीद है कि हम इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा गेन करेंगे। हमारा मेजर जो ख़र्चा एक्सपेंडिचर का है ना, ये आप ज़हन में रख लें, ये पेट्रोल है, पावर है। हमने डैम भी नहीं बनाए, हमने बनाए हैं सिर्फ वो जनरेटर टाइप जो I P Ps, उनमें जब महंगी बिजली बनती है ना, महंगे पेट्रोल से, महंगे गैस से, तो हमें ज़्यादा उसकी कीमत भी अदा करनी पड़ती है, और वो भी हम डॉलर्स में लेते हैं, हमारे डॉलर के एक्सपेंडिचर्स होते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ डैम बनाएं, चलें इसको छोड़ें, अगर आप नहीं भी होती है ना तो डैम्स बनाएं इंशाल्लाह। देखें पाकिस्तान कहाँ पे जाता है। पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहाँ पर हर साल अरबों रुपए का मीठा बारिश का पानी खरबों रुपए का नुकसान करते हुए समंदर में जा गिरता है।
और हम डैम नहीं बनाते, उसको सेव नहीं करते, हम फसलों के लिए नहीं सेव करते। हमारा अंडरग्राउंड वाटर टेबल नीचे जाता जा रहा है, वो भी ऊपर आ जाएगा। हमारे नई नई जगह पे काश्त होगी, उन जगहों पे थर में ऐसी जहाँ पे सहराएँ वहाँ पर काश्त होगी, हमारी वही चीज़ें एक्सपोर्ट होगी, एक्सपोर्ट होगी तो उससे भी डॉलर्स आएंगे। हमें इस, इस पे ध्यान देना होगा बिल्कुल। पावर सेक्टर में बेशक, तो पावर सेक्टर में जब बिजली बनेगी ज़्यादा तो सस्ती भी बनेगी, तो हमारी इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियाँ भी चलेंगी, इंडस्ट्रियाँ चलेंगी तो उसमें भी हमारी एक्सपोर्ट ज़्यादा होगी।
क्या कहना चाहेंगे इस बारे में, क्या फील हो रहा, क्या देखने के बाद क्या लग रहा है?
नहीं, इंडिया तो हमसे वैसे फ़ायदा ले रहे हैं ना। हमारा नमक वो बेच रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट में, चावल वो बेच रहे हैं, चावल हमारा, नमक हमारा, नाम इंडिया का। वो तो हमसे फ़ायदा ले रहे हैं, हम बेवकूफ़ है ना पाकिस्तानी।
अब मैं आपको एक बात बताऊं, हम फ़ायदा नहीं ना ले सकते। पाकिस्तान की जो पाकिस्तान से इंडिया नमक ले रहा, कोई शक नहीं इसमें। आप दुबई में जाओगे, दुबई की जो नमक जो दुबई में सेल करता, कनाडा में सेल करता, जो अदर कंट्रीज में इंडिया सेल कर रहा, हमसे वो कोड़ी के भाव ले रहा और उसी से करोड़ों रुपए कमा रहा, because उसका बिजनेस माइंड है। हमारा बिजनेस माइंड नहीं, हम नहीं बेच सकते। बेच सकते हैं ना
ये नहीं किसकी वजह से हमारे,
हमारे वजह भाई। हम आप यही क्वेश्चन अपने पॉलिटिशियन से पूछो, अपने अपने हमारे अपने ही ठीक नहीं है भाई, हम किससे क्या सवाल करें, हम खुद ठीक नहीं है।
यही ना, यही हमारे हुक्मरान ठीक नहीं है। हम खुद ठीक है, पाकिस्तानी अवाम बहुत अच्छा हो। अभी सैलाब आया है, बूट पॉलिश करने वाले बच्चा, इतना से इसकी उम्र का बच्चा है, वो अस्सी रुपये रोज़ाना दे रहे हैं। अवाम बहुत अच्छा है, अच्छा है नहीं, एक दो हर जगह पे होते हैं, हर अच्छे के साथ बुरे लोग भी होते हैं।
मैं आपको बता,
ये इसका मतलब ये तो नहीं कि हंड्रेड परसेंट लोग सही है, उसमें दस परसेंट ख़राब भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर आवाम सही है, हुक्मरान सही नहीं है।
फॉर एग्जांपल के मैं आपको एक मिसाल दूंगा। अभी आपने बाइक रखी हुई है, गाड़ी रखी हुई है, साइकिल रखी हुई है, चाहे कुछ भी रखी हुई है, आपने क्या करना भला, थोड़े पीछे से ना उस साइकिल के हवा निकालना है टायर से। हवा निकालने के बाद पंचर वाले के पास आपने जाना, आपने कहना कि मैं नमाज़ पढ़ के आता हूँ, आप ज़रा इसके पंचर तो चेक करो कितने हुए हैं। जब आप वापस नमाज़ पढ़ के आओगे, उससे पूछोगे कि भाई बताओ कितने पंचर है, उसने कहना छः पंचर लगे हैं, अब निकालो छः छः सौ रुपये या हज़ार रुपये निकालो। एक और एग्जांपल दूंगा, आपका माइंडसेट जो मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं और जो इधर पीछे लोग खड़े हैं, इनका भी माइंडसेट क्लियर हो। आप अपने घर का एसी चल रहा आपका, ठीक ठाक एसी है, आप एसी का पलक उतारें, उतारने के बाद उसे कहें एसी वाले को बुलाकर दिखाएं कि भाई इसका क्या रोल है, फ्रिज को दिखाएं या एसी को दिखाएं, वो कहेगा कि अल्लाह अल्लाह तबाही होगी, इसकी तो गैस उड़ गई, इसके तो कंप्रेसर चल गया, आप इतने दें हमें बीस हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये हम इसको ठीक करें। हालांकि फ्रिज को कुछ नहीं हुआ, आपने सिर्फ पलक उतारा और उसको बुलाया कि भाई देखो। अब इसमें इसमें कहीं हुक्मरानों का कसूर है कि हम खुद गुनहगार हैं।
मैं आपको बता रहा हूँ ना, इधर एक रेडी वाला बैठता है, मैं दो बजे क्लोजिंग करके जाता हूँ ना, दो बजे क्लोजिंग करके जाता हूँ, वो सोता रहता है। रेडी पे सेब केला सब कुछ पड़ा हुआ, वो तो सोता रहता है। मैं जाके उसको तीन दफ़ा ऐसा किया, फिर वो उठ गया। कोई चोरी किया उधर से नहीं किया ना।
अच्छे लोगों के साथ बुरे लोग हर जगह पे होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हो सकता है दस परसेंट गलत हो, लेकिन अवाम एटी परसेंट पाकिस्तानी अवाम बहुत अच्छे लोग हैं।
मैं आपको एक और बात बताता हूँ, अगर हम बहुत ज़्यादा अच्छे हैं ना, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में अच्छे लोग ज़्यादा हैं या बुरे लोग ज़्यादा?
अच्छे लोग ज़्यादा है,
अच्छे लोग ज़्यादा। अब पाकिस्तान में आपको क्या लगता है, गरीब लोग ज़्यादा या अमीर लोग ज़्यादा?
गरीब ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं है।
अच्छे लोग भी हैं और गरीब भी हैं। फॉर एग्जांपल मिसाल दूंगा आपको कि अच्छाई के साथ बुराई। आपको क्या लगता है दुनिया दुनिया अच्छे लोग की वजह से चल रही है? दुनिया में अच्छे लोग ज़्यादा हैं या बुरे लोग ज़्यादा?
बुरे लोग, बुरे लोग।
बुरे लोग ज़्यादा। ये कुदरत का कानून है, अल्लाह ताला का निज़ाम ऐसा है कि बुरे लोग अगर होते तो दो, फॉर एग्जांपल के चार यहाँ पर बुरे लोग होते, एक अच्छे इंसान का गुजारा था।
मैं आपको एक बात बताऊं, क्या आपने क्या बोला?
मैं मैं पहले मेरे जवाब सवाल का जवाब, मैंने कहा कि यहाँ पर जितने लोग, अगर बुरे लोग ज़्यादा होते, फॉर एग्जांपल के सारे के सारे लोग इधर डाकू चोरी पड़ती, चार पांच एक गिरोह अच्छे लोगों का होता जो कि नमाज गुजार, परहेजगार, इबादत करने वाले लोग होते, क्या उन एक एक, एक पूरे मोहल्ले के अंदर एक घर का गुजारा था?
होता है, अगर वो स्ट्रांग है तो हो जाते हैं। उसकी ईमान, आज के उसकी ईमान अगर मजबूत है ना, हज़ार लोग भी बुरे हो जाए वो अच्छा अच्छा ही रहता है।
मैं स्ट्रॉन्ग की बात नहीं कर रहा, चोर डकैत से वो अपने आप को कितनी देर तक बचाते रहेंगे?
नहीं, चोर डकैत जो मर्जी कर लेना, वो
पूरी दुनिया में आपने कहा कि पूरी दुनिया में बुरे लोग ज़्यादा हैं, बुरे लोग ज़्यादा नहीं, पूरी दुनिया में अच्छे लोग ज़्यादा हैं, इसी वजह से दुनिया चल रही है मेरे भाई।
दुनिया अच्छे और बुरे लोग दोनों दोनों की वजह से चल रहा है।
मैं आपकी बात से एग्री कर रहा हूँ, लेकिन अच्छे लोग ज़्यादा हैं।
वो हो सकता है,
हाँ जी, वो हो सकता नहीं है, इसीलिए दुनिया चल रही है।
हो सकता है।
बुरे लोग अगर ज़्यादा होते तो यहाँ पर कोई गरीब मर भी रहा होता ना, उसका कोई इलाज कोई इलाज नहीं करवाता।
मुझे ना, मैं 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 आपको ये बात बताऊं,
इधर इधर ये जो अंकल बैठे हुए हैं, इनका इनको अगर बुरे लोग ज़्यादा होते तो इनको घर जाते हुए दस रुपए भी इनके जेब में ना होते। अच्छे लोग ज़्यादा है ना, पे करते हैं,
हाँ मैं अब दुनिया में तो अच्छे लोग आपको पता है, मुझे दुनिया का पता नहीं, लेकिन पाकिस्तान का मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है, एटी परसेंट पाकिस्तानी लोग बहुत अच्छा है।
हाँ हो सकते हैं भाई। अब फॉर एग्जांपल का मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान दुनिया से पीछे क्यों है? आप क्या लगता है कि हमसे ज़्यादा डेवलप इंडिया हो रहा है या हम हैं?
इंडिया हो रहे हैं।
क्यों हो रहा है
हमारे हुक्मरान चोर है, वो अपने लिए सोचते हैं, मुल्क के बारे में सोचता नहीं है।
यार? फॉर एग्जांपल अभी आपने हुक्मरानों की बात की, आप हुक्मरानों को गालियां दे रहे हैं, मैं आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर करना चाहता हूँ। अभी यहाँ पर ये जो से हम मार्केट के अंदर खड़े हैं, कितने लोग हैं?
पता नहीं कितने होगा, बहुत ज़्यादा है।
हुक्मरानों का, इन लोगों के अगर ये तरक्की नहीं कर रहे, यहाँ पर गरीब लोगों का, हुक्मरानों का क्या कसूर है इसमें?
इसमें कसूर अवाम का है, हम सिलेक्ट करके असेंबली में भेजते हैं ना,
क्या नहीं, फॉर एग्जांपल के आपको हुक्मरान जो कि आपका ये नवाज शरीफ है, आपको ये निकाल देता है कि टोटल पाकिस्तान में कितने कितने नौजवान लोग हैं, आपको इस बारे में आइडिया है?
या सिक्सटी परसेंट लोग नौजवानों का है,
सिक्सटी परसेंट लोग नौजवानों का। अगर आपके जो नवाज शरीफ है ये निकालता थर्टी परसेंट नौकरियां, साठ परसेंट नौकरियां निकालता तो फिर भी तीस परसेंट रोजगार बेरोजगार लोग रह जाते हैं, वो क्या करेंगे?
वो किधर से निकालेगा सिक्सटी परसेंट?
मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, थर्टी परसेंट अगर वो जॉब निकालता है तो थर्टी परसेंट कहाँ जाएंगे?
नहीं, और भी काम है ना, अगर आप अगर आप मुल्क तरक्की करें ना तो बाहर से लोग आएंगे, इन्वेस्टमेंट आएगा, हर चीज़ आ जाएगा। तो सिर्फ सरकारी नौकरी तो ज़रूरी नहीं है ना, आपको कोई और
एग्जैक्टली, मैं यही बात समझाना चाह रहा हूँ, थोड़ा मेरे नज़दीक आए। मैं आपको यही बात समझाना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट कभी भी किसी का कुछ नहीं कर सकती। इंडिया के जो अमीर तरीन लोग हैं ना, अमीर तरीन लोग हैं, गौतम अदानी हो गया, उसके बाद अंबानी हो गया, उसके बाद रतन टाटा हो गया, ये जितने भी लोग हैं गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करती है, वो गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं। जब आप आप एक वैल्यूएबल, आप पढ़े लिखे लोग होंगे ना, थोड़े से छोटे पीछे जो, जब आप पढ़े लिखे लोग होते हैं, जब आप कमा के देते हैं, जब आप कमा के देते हो तो घर वाले भी आपके सलूट मारते हैं। जब सारे लोग निकम्मे हैं, आपके पाकिस्तानी लोग मुर्गी खाने की वजह से ये जो उनसे फार्मी मुर्गी हिलती नहीं है ना जगह से, यही हाल आपके पाकिस्तानी लोगों का, मेरे पाकिस्तानी पाकिस्तान का, कि यहाँ पर लोग काम नहीं करना चाहते। वो कहते हैं कि एकदम से हम अमीर हो जाएं, रात को काम करें और सुबह हम मिलियनर बन जाएं। ऐसा पॉसिबल है?
नहीं नहीं, यही हमारी कमज़ोरी है ना, हम अपने मुल्क अपना मुल्क नहीं समझते।
इसीलिए तो तरक्की नहीं कर रहे भाई हम।
अमीर लोग भी ना, गरीब ये सोचते हैं बस मैं जाऊंगा दुबई में ये करूंगा, सब यही सोचते हैं, पाकिस्तान के बारे में कोई नहीं सोचता है, इसीलिए पीछे है।
यही वजूहात है कि भाई हमसे पूरी दुनिया आगे निकल चुकी है, हम किसी दुनिया के सफ़ में आ ही नहीं रहे। गुर्बत गैंग आप देखोगे आप तो हर चीज़ के अंदर हम दूसरे मुल्कों से कर्जा मांगते हैं, पैसे मांगते हैं। मांगने वाले बंदे की कभी इज्जत होती है?
नहीं होती हैं।
हर कोई जिसको घर से रोटी भी नहीं मिलती वो भी धुतकारता, चल दफा हो, तुम्हें इतने हट्टे कट्टे हो, काम करके खाओ, कहते हैं ना, कमा कर खाना चाहिए ना।
बिल्कुल सही है ना, बिल्कुल कमा कर।
तो हम मेहनत क्यों नहीं करते?
यही मैंने आपको क्या बोला, पाकिस्तान के हुक्मरान से लेकर अवाम तक ना यही सोचते हैं, पाकिस्तान के बारे में कोई नहीं सोचता। यही सोचते हैं बाहर जाऊंगा, उधर प्रॉपर्टी बनाऊंगा, उधर ही बैठूंगा, उधर इन्वेस्टमेंट करूंगा, कमाता यहाँ से, खाता यहाँ से, पीता भोंकता पाकिस्तान पे। यही हमारी कमजोरी है।
एक वो भी तो देखे ना, वो भी अपनी जगह पर राइट है। जब आपके मुल्क के अंदर कोई इन्वेस्टर, बाहर से इन्वेस्टर क्यों नहीं आ रहे? इसी वजह से नहीं आ रहे क्योंकि जब आप देख रहे हो कि एक एक मुल्क के अंदर पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स आपकी स्टेबल है नहीं, एक तीन साल के बाद दूसरा आता, तीन साल के बाद दूसरा आता। जब इन्वेस्टमेंट होती है ना भाई, वो लंबी सोच रख के आते हैं कि बीस साल बाद हम यहाँ पर, हम मुझे इतना बेनिफिट होगा, दस साल बाद मुझे इतना बेनिफिट होगा। यहाँ पर तो पॉलिटिशियंस का कोई नहीं पता कि वो कैसे इन्वेस्टमेंट करें।
इन्वेस्टर क्यों नहीं है? इमरान खान के तीन साल तीन साल दौर में आप चेक कर लें हिस्ट्री, आया था
इमरान खान के दौर में मैं आपको एक और बात बताऊं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा कर्जा लिया गया इमरान खान के टाइम में।
तो उसने सत्ताईस अरब जब वापस भी कर दिया ना सूद कीमत में, वो कर्जा तो लिया है,
बिल्कुल किया, बिल्कुल किया, लेकिन हिस्ट्री भी तो कायम की ना।
हिस्ट्री कायम की उसने अपनी
मैं मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, मैं आपको कहता हूँ कि बंदा ठीक है, बंदे को मैं मानता हूँ ठीक है, लेकिन वो जो कर्जा गया वो किधर गया?
यार, सत्ताईस अरब उसने वापस कर दिया।
क्या कहेंगे इस बारे में?
जी बिल्कुल, जिस तरह ये जनाब बात कर रहे हैं, लेकिन ये कोई हकाइक पे मुबनी बात तो नहीं है, ठीक है ना। लाइक हिंदुस्तान की हम बात करें, वहाँ की आबादी है डेढ़ करोड़, सॉरी एक अरब पैंतीस करोड़ आबादी है इंडिया की, और वहाँ पे जो गुर्बत का आलम है, पहले तो ये इंडिया को संवार दें, पाकिस्तान की बात करना छोड़ दें, ठीक है ना। कि इवन यहाँ तक कि इस तरह के हिंदुस्तान में हालात बने हैं कि आ, मैं एक बिज़नेस स्टूडेंट हूँ और मुझे जोग्राफिकली, इकोनॉमिकली, ट्रेडिशनली मैं सारी चीज़ें देखता हूँ।
हिंदुस्तान में जो गुर्बत का आलम है कि एक स्पेसिफिक एक ऐसा एरिया है जहाँ पे लोग गुर्बत की लकीर, मतलब वो कहते हैं ना कि निचले लकीर से भी नीचे हैं, और वहाँ पे लोग चूहे खाने में मजबूर हो गए हैं। तो उन लोगों को चूहों से निकाल के ना वो एक खाना की तरफ लेके जाएँ तो इनकी बड़ी मेहरबानी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बड़ा सर्वाइव कर रहा है, पाकिस्तान के पास सब कुछ है कि ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान देखो एक डेवलपिंग कंट्री है, नो राइट।
आपने आप आपने जो गुर्बत की बात की, पॉवर्टी रेट की अगर हम बात करें तो जो जो वर्ल्ड की जो अगर हम डिटेल चेक करें, गूगल आप करेंगे तो पाकिस्तान की जो पॉवर्टी रेट है वो थर्टी सिक्स परसेंट शो हो रही है और इंडिया की सिक्स परसेंट शो होती है। गुर्बत होगी इंडिया में, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं हो रही, लेकिन सिक्स परसेंट और थर्टी सिक्स में डिफरेंस तो होगा ना।
ऑब्वियसली डिफरेंस तो बहुत ज़्यादा है ना, क्योंकि संवारने की जब बात कर रहे हैं ना तो इंडिया आ, हमारा कभी दोस्त नहीं बन सकता। मैं आपको थारोली बता देता हूँ कि इंडिया कभी पाकिस्तान का दोस्त नहीं बन सकता। ये बड़के मार रहे हैं, ये कुछ भी नहीं हो सकता। इंडिया को संवारे, लेकिन नेक नियति से अगर ये कोई दोस्ती की तरफ जाते हैं तो ये दुश्मनी से किसी चीज़ का हल नहीं है, कहीं कोई सोल्यूशन नहीं है। अगर इंडिया के साथ पाकिस्तान का अगर ट्रेड का सिलसिला होता है तो वेल एंड गुड, ठीक है। ये वाघा बॉर्डर सिर्फ यहाँ पर टांगे उठाने के लिए नहीं है, ठीक है। यहाँ से कुछ ट्रेड का सिलसिला करे, देखो अच्छी बात है, नियर आपस में हमसाए ममालिक हैं, अगर अच्छा एक ताल्लुक हो जाता है तो वहाँ के लोग तो अच्छे हैं, नो डाउट, इसमें कोई बात नहीं है। लेकिन जिस तरह के सिलसिला, जिस तरह के मामला चल रहे हैं, अगर वो अंदर पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करके, लाइक आप बलूचिस्तान की तरफ जाए, गिलगित बल्तिस्तान की तरफ जाए, यहाँ पे जिस तरह के वो इकदाम उठा रहे हैं, इनसे बाज आ जाएँ और एक ट्रेड का सिलसिला हो तो वेरी गुड माइन ईयर, ये एक बहुत बड़ा अच्छा इकदाम होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बिल्कुल सही। तो जो जैसे कि क्या देख रहे हैं आपके, आपने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया कभी भी दोस्त नहीं हो सकते, क्या लगता है आपको कि दुश्मनी करके, लड़ाई झगड़ा करके, एक दूसरे को मार के चीज़ों के प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल जाता है? इस टाइम दोनों मुल्कों को एक दूसरे की अशद ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान को भी ट्रेड की ज़रूरत है और इंडिया को भी ट्रेड की ज़रूरत है। हमें इस टाइम जो फ्लड आया हुआ पाकिस्तान के ऊपर, हमें टमाटर, आपको पता होगा कि जहाँ पर ज़राअत होते थे वहाँ पर कितने वहाँ पर टमाटर थे, लेकिन सैलाब की वजह से सारे टमाटर और सारी सब्जियाँ बह गई। वो अब हमारा जो इमरजेंसी ट्रेड कर रहे हैं इंडिया के साथ, वैसे हमें पाँच सौ रुपये, साढ़े पाँच सौ रुपये का किलो टमाटर मिल रहे थे, जब से इंडिया के साथ दोबारा टमाटर की शुरुआत की है तो तीन सौ ढाई सौ तक चली गई ट्रेड। क्या कहना चाहेंगे और कितना बेनिफिट होगा हमें एक दूसरे से दोबारा करें तो?
देखो जनाब, ये तो बड़ी खुशाइन बात है। अगर आप ट्रेड के, मैंने पहले भी बात की, अगर लॉयल होके हम ट्रेड करें, दुश्मनियों से निकले, क्योंकि पूरी दुनिया अभी चांद तक पहुंच गई, बहुत आगे गई है दुनिया, ठीक है ना। अगर लॉयल होके, संसीर होके एक दूसरों के साथ ट्रेड का सिलसिला करते हैं तो हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आगे जा सकते हैं इंडिया के साथ, ठीक है। अब वही मैंने पहले भी बात बताई कि वाघा बॉर्डर में सिर्फ ये टांगे उठाने के लिए नहीं है, क्योंकि अब जब टमाटर आ रहा है तो आपको पता है कि अफगानिस्तान थ्रू आ जाता है, ईरान थ्रू आ जाता है, इंडिया से वहाँ जाके फिर वो कॉस्टली पड़ जाता है। अगर यहीं से इसी वजह से ही इस्तेमाल करें, ठीक है ना, नेक नीयती से अगर चीज़ें दोनों हुकूमतियों की तरफ से अगर लॉयल्टी फैक्टर हो कि वो आवाम का सोचें, ठीक है ना। आवाम मेरा ख्याल माई नहीं यार, इंडिया में भी ऐसा नहीं है, पाकिस्तान में भी ऐसा नहीं है। अगर कहीं से भी आप उनसे आवाम से अगर पता करें तो वो दोस्ती चाहते हैं, बाहर नहीं चाहते हैं, ठीक है ना। एक अच्छा रिश्ता हो कि पूरी दुनिया में आलमी जंगें छिड़ी हुई हैं, उसमें देखो आखिरी सोल्यूशन कहाँ आता है, टेबल टॉक पे आ जाता है। तो वही ये बेहतर है कि लड़ाइयों से हट के दोस्ती की तरफ जाएँ। और ये एक नेक शगुन बात है और ट्रेड का सिलसिला करें। लाइक यहाँ से नमक जाता है तो वहाँ से सब्जियाँ, अभी नो राइट पूरा पाकिस्तान सैलाब की ज़द में, आप बलोचिस्तान की तरफ जाए, आप के पी की तरफ जाए, आप जी बी की तरफ जाए, आप कश्मीर कश्मीर की तरफ जाए, फ्लड से यहाँ पे बुरा खस्ता हाली का शिकार है, कितने लोग बेघर हो गए हैं। अगर इन दिनों में महंगाई को कंट्रोल करना है तो फिर हमसाया ममालिकों के साथ बना के रखना है ताकि चीज़ें आपको सस्ती मिले और लोग ईजिली सर्वाइव करें।
बिल्कुल सही बात। तो क्या आप अपने पर्सनली बताइएगा, आपका क्या दिल करता है कि क्या हमें इंडिया के साथ हमारे रिलेशन जो के रिश्ते हैं वो वो ठीक कर लेने चाहिए या नहीं?
जी जनाब।
अब बहुत नहीं हो गया?
यार ये पॉसिबिलिटी नहीं है ना, नाइनटीन फोर्टी सेवन से उठा के देखें आप हिस्ट्री, अभी तक नो राइट ना, तो ये कुछ नेक शगुन नहीं है, ठीक है ना। मामला सेटल होने नहीं जा रहे हैं, अवाम चाह रही है, लेकिन मुक्तदर हल्के ऐसे हैं जहाँ पे वो खुल के बात भी बंदा नहीं कर सकता। लेकिन अल्लाह उनको भी हिदायत दें और वहाँ के लोगों को भी हिदायत दें इंडिया के, और पाकिस्तानियों को भी हिदायत अल्लाह दे दे ताकि ये एक हो जाएँ, ठीक है ना। तो अब वो दुश्मनियों का दौर ख़त्म हो गया, कलम की जंग है, ठीक है ना, और दोनों एटमी ममालिक हैं, ठीक है ना, इसमें कोई मतलब किसी को नहीं मतलब नीचा दिखा सकता। तो बेहतर है कि आपस में एक अच्छा एक क्या कहते हैं दोस्ती का एक ताल्लुक़ कायम करें और कोई ट्रेड का सिलसिला करें ताकि दोनों मुल्क खुशहाली की तरफ जाए, तरक्की की तरफ जाए। हम तो ये चाहते हैं, हमारी तो यही विश है। नहीं अगर वो आँख दिखाएंगे तो फिर आँख के बदले में फिर हम डंडा दे सकते हैं।
बिल्कुल सही। सर, फ्यूचर क्या देख रहे हैं आप, जिस तरह से उन्होंने पॉलिटिशियन ने बात की कि भाई अगर हमारा ट्रेड चलता है इंडिया के साथ तो हमें इतने इतने फ़ायदे हो सकते हैं, क्या वाकई में ही फ़ायदे हो सकते हैं कि अगर हम इंडिया, जो पाकिस्तान भी अगर इंडिया के साथ ट्रेड करता है तो बाकी कंट्रीज़ के साथ हम ट्रेड करते हैं तो वो हमें टैक्स भी, ट्रांसपोर्ट टैक्स भी पड़ जाता है, उससे ज़्यादा खर्चा हो जाता है, क्या इंडिया के साथ हमें ट्रेड करना सही है या नहीं है पाकिस्तान?
बिल्कुल सही है, करना चाहिए, लेकिन इससे साफ नीयत ही होनी चाहिए दोनों तरफ, ठीक है। और कभी एक दूसरे को समझने पीठ में छुरा घोंपने वाली बात नहीं होनी चाहिए।
मतलब ये कहाँ कहाँ से शुरू होता है छुरा घोंपने वाला, इधर से या उधर से?
ये मेरा ख्याल है कि जैसे हमारे इधर डोरें ऊपर हिल रही हैं ना, इंडिया में भी ऊपर से हिलती हैं। पॉलिटिशियंस वहाँ भी आज़ाद नहीं हैं, बस कुछ उसमें बंधन में बंधे हुए हैं वो भी कुछ ना कुछ। अदरवाइज़ ये जो हमारे मसले हैं, मसला कश्मीर वगैरह, ये अगर चाहते तो बड़ी देर पहले हल हो सकता था और दोनों तरफ की अवाम को फ़ायदा होना था इसका और दोनों कंट्रीज़ को फ़ायदा होना था इसका।
सही।
और गुर्बत इंडेक्स आपको पता है इंडिया हमारे से नीचे है।
अच्छा,
इंडिया इक्यानवे नंबर पे पाकिस्तान है, उनका एक सौ चार समथिंग है। और अगर हमारी उनकी अगर पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है तो इस वजह से है कि टॉप टेन में उनके तीन अमीर तरीन लोग हैं दुनिया में।
बिल्कुल।
उनकी जब एवरेज आती है तो उसके अंदर उनकी इनकम बढ़ती है, अदरवाइज दुनिया की सबसे बड़ी झोंपड़पट्टी भी इंडिया में ही है।
अच्छा।
तो दोस्तों इस वीडियो के reaction को देखने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेंगे। दोस्तों जैसे कि बताया, दुश्मनी कौन चाहता है? कोई भी नहीं चाहता है भाई साहब। किसी भी देश में, किसी भी देश या कौन सा भी, चाहे पड़ोसी रहने दो या कौन से भी देश में, दुश्मनी करने की आदत तो हमारे देश की नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ पे, हमारे इधर अगर कोई गलत बोल देता है तो हमारा देश ये उनको छोड़ता भी नहीं, ये बात तो सही है। लेकिन आप लोगों की हरकतें ऐसे रहती है कि इसकी वजह से जो है ना भारत को सख्त सख्त कदम उठाना पड़ता है। यही एक मेन रीजन है। जब तक आप लोग जो है ना आपकी सोच नहीं बदलोगे तब तक आप लोग कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे, ये तो पूरी दुनिया को पता है। लेकिन आप लोगों की हरकतें ही ऐसे रहती है कि जो आपसे कोई भी दोस्ती नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर आप आपका देश और हमारा देश पड़ोसी है तो दोनों को भी फायदा रहेगा। इसमें जो है ना कुछ चीज जो जो भी ट्रेड रहेगा या कोई भी चीज अगर दूसरी तरफ से भी खरीदने से अच्छा अगर आपके यहाँ से मिलती है तो उसमें हमारे देश का फायदा है, हमारे कुछ चीजें आप लेने से आपको भी फायदा होता है, ये बात तो सही है। लेकिन जो है ना कुछ आपके आपके तरफ से कैसे हरकतें रहती है कि इसके वजह से जो है ना कुछ चीज में नुकसान उठा, आपसे खरीदने से अच्छा नुकसान उठा के लेना हमारे लिए सही लगता है, क्योंकि आपकी हरकतें कभी भी सही नहीं रहती। यही एक मेन रीजन है। अगर आसपास जो भी जैसे बोलते हैं ना, जो एक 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 के घर के पास एक अगर किसी का घर रहता है, अगर आस पड़ोसी वगैरह रहते हैं तो एक दू, दूसरे के मदद करना आ, कभी भी अच्छा ही रहता है। लेकिन जो है ना ये कभी भी हो नहीं सकता, क्योंकि आप लोग जो है ना आप लोगों का ईगो कभी भी आप लोग नहीं छोड़ते हो। इसी वजह से जो है ना आ, आ, ये बोल रहे हो जो जो सही नहीं है उसको सही साबित करने की आप लोगों की ख्वाहिश रहती है। तो दोस्तों इस वीडियो के reaction को देखने के बाद आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिए और मुझे दे दीजिए इजाजत। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।